नमस्कार भारत एक्स्प्रेस में आपका स्वागत है मैं हूँ हरिशंकर कुमार लोगसवाचुनाओ के तीसरे चड़न के मद्दान से पहले करनाटक में यौन शोशन के मामले ने सियासी भुचाल मचा दिया है ये संगीन आरोब भी किसी आम आदमी पर नहीं है इलजाम दिश के पूर पीएम के बेटे और पोते पर है उनके खलाप यौन उत्पीड़न मामले में एफायार दर्ज है राजे सरकार ने जांच के लिए एसाइटी का गठन भी कर दिया है दरसल करनाटक सरकार के पूर मंत्री HD रिवन्ना और उनके बेटे प्रजवल रिवन्ना के खिलाप एक महिला ने यौन सोशन का केस दर्ज कराया है पिडित महिला रिवन्ना के घर में खाना बनाती थी पिडित महिला के आरोपों के मताबिक उसने जब HD रिवन्ना के घर कुक का काम शुरू किया था उसके कुछ महिने बाद ही वो उनका यौन सोशन करने लगे थे इतना ही नहीं उनके बेटे प्रजवल रिवन्ना उनकी बेटी को वीडियो कॉल कर अशलीर बाते करते थे आपको बता दें कि HD रिवन्ना पूर पीम और JDS प्रमुख HD देवेगोडा के बेटे हैं वहीं प्रजवल रिवन्ना हासन लोगसभासीट से मौझूदा सांसद हैं 33 साल के प्रजवल हासन लोगसभासीट से राजक के उमिदवार भी हैं महिला की शिकायत पर हेलेन रासीपूर पुलिस थाने में मामला दर्ज हुआ है करनाटक सरकार ने महिला आयो की अध्यक्ष डॉक्टर नाग लक्षमी चौधरी की लिखी चिठी के बाद प्रजवल रिवन्ना से जोड़े एक कथित सेक्स स्केंडल मामले में एसाइटी जांच के आदेश दिये हैं इधर महिला ने अपनी जान को खत्रा भी बताया है बताया जा रहा है कि महिला रिवन्ना की पत्नी भवानी की रिष्टेदार है चुनाव और संगीन आरोपों के बीच प्रजवल रिवन्ना शनीबार सुबह जर्मनी चले गए हैं इधर सियासत उफान पर है उधर जेडियेस और भाजपा दोनों के चुनाव एजेंट पोर्ण चंदर तेजस्वी एमजी ने अश्लीर वीडियो फोटो के इस मामले में थाने में शिकायत तरज कर आई है उन्होंने आरोप लगाया है कि नवीन गोडा और कई अने लोगों ने प्रजवल को रिवन्ना को बदनाम करने के लिए ये अश्लीर वीडियो शेयर किये हैं एफाई यार में कहा गया है कि नवीन गोडा और अने वीडियो और फोटो मदाताओं के बीच शेयर किया वो लोगों से प्रजवल को वोट नहीं देने को कह रहे थे आपको बता दें कि राज्य में जेडियेस और बीजेपी का गठवंधन है वीडियो सामने आने के बाद राज्य के डिप्टी सीम डीके शिबकुमार ने केंद्र और करनाटक के बीजेपी प्रमुख बीवाई बीजेएंद्र से जबाब मांगा है शिबकुमार ने ये भी कहा है कि मैंने उनकी मतलब प्रज्वल रिवन्ना की रिपोर्ट पढ़ी है जिसमें कहा गया है कि महिला आयोग उनकी छबी खराब करने की कोशिश कर रहा है वही जेडियस नेता और पुर मुखिमंत्री हडी कुमार स्वामी ने शिबकुमार पर आशलीर वीडियो में शामिल होने का आरोप लगाया है इस आरोप पर डिप्टी सीम ने अपने जबाब में कहा है कि कुमार स्वामी को मेरा नाम लेने दीजे मैं उन्हें बेनकाब करूँगा क्या ये इस तरह का बात करके महिलाओं के खलाप यौन उत्पिरन को उची ठहरा रहे हैं। लोकसभा चुनाओं के बीच कथित सेक्स स्कैंडल से मामला उफान पर है। बीजेपी और जेडियस सिधारमया सरकार को कटखारे में खड़ा कर रही है। अब सवाल ये भी उठ रहे हैं कि चुनाओं के दौरान यौन सोशन के संगीन आरोब का मकसद कुछ और तो नहीं। इसका जवाब जाच के बाद ही मिल पाएगा। बीरो रिपोर्ट भारत एक्स्प्रेस